Friends, today will discuss about the anatomy of orbit. मैं आपको orbit के बारे में बताऊंगा, उसमें क्या-क्या एंड कितने प्रकार के बोन्स एंड वॉल्स होते हैं उसके बारे में बताऊंगा, उनका अरेंजमेंट्स किस तरीके से होता है मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से एक ट्रिक के थ्रू समझाऊंगा ताकि आपको समझने में एंड आपको याद रखने में, लिखने में भी आसान हो। So hello friends, my name is Rajkishor and are watching my channel vision king. तो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरे चैनल VISION KING पे स्वागत है। तो फ्रेंड्स, पहले हम बात करेंगे orbit के बारे में। तो फ्रेंड्स, orbit क्या है? अगर हम सिंपली कहें तो orbit एक बोन शेप कैविटी है जिसके अंदर हमारा आई बॉल, हमारा आई मसल्स एंड आई का हर पार्ट्स प्रेजेंट होता है। तो फ्रेंड्स, ये जो बोन शेप कैविटी है जिसको कि हम orbit कहते हैं, ये फ्रंट की साइड से राउंड शेप में दिखता है, लेकिन जैसे ही हम अंदर की साइड चलेंगे, बैक साइड में जाएंगे तो ये क्या कोन शेप में होता रहता है, जिसके वजह से हम इसे कोन शेप कैविटी भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो orbit है ये हमारा आईबॉल को एक हार्ड कवर की तरह बाहर से प्रोटेक्ट करता है। तो फ्रेंड्स, चलिए अभी थोड़ा सा डिटेल्स में जान लेते हैं orbit के बारे में। तो देखिए friends, Orbit is roughly irregular four-sided pyramid located on the either side of root of nose. Okay, base at the orbital opening, apex at optic canal. Okay, अब next, medial walls nearly parallel. Next, medial and lateral walls makes an angle of 45 degree. तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया था, जो हमारा orbit है वो फ्रंट साइड में राउंड दिखता है, लेकिन जैसे ही आप अंदर जाएंगे, बैक साइड में मूव करेंगे, तो ये क्या है, इसका जो medial wall and lateral wall है ये मिला के 45 डिग्री एंगल बनाते हैं, क्योंकि ये क्या है, कोन शेप में होते हैं। क्लियर। अब next, orbital cavity contributed by 7 bones. Okay, तो फ्रेंड्स हमारा जो orbit है ये 7 बोन्स से मिलकर बनता है। ओके, तो फ्रेंड्स वो 7 बोन्स क्या है? Frontal bone, zygomatic bone, palatine bone, sphenoid bone, lacrimal bone, ethmoid bone, maxillary bone. Okay, तो फ्रेंड्स ये 7 बोन्स को मिलाकर हमारा orbit बना हुआ होता है। ओके, तो फ्रेंड्स ये जो 7 बोन्स हैं ये 4 वाल्स में डिवाइड होकर रहते हैं। तो फ्रेंड्स 4 वाल्स में डिवाइड होकर रहते हैं, मतलब कुछ जो इसमें से बोन्स है ऊपर के साइड में होते हैं, कुछ नीचे के साइड में होते हैं, कुछ राइट साइड में होते हैं, कुछ लेफ्ट साइड में होते हैं, जिसको कि वाल्स की तरह नाम दिया गया है। तो फ्रेंड्स चलिए बात करते हैं जो हमारा बोन्स है वो कहां पर किस तरीके से अरेंज होके रहते हैं एंड कौन सा बोन्स मिलके कौन सा वाल्स बनाता है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से एक ट्रिक के थ्रू समझाऊंगा, अगर आप उस तरीके से समझते हैं, याद रखते हैं, तो आपको लिखने में एंड समझने में आसान होगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स देखिए यहां पर हमारा सबसे ऊपर कौन सा बोन्स है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं जो हमारा सबसे ऊपर है वो है frontal bone and sphenoid bone, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम ऊपर लिखेंगे क्या, frontal bone and sphenoid bone, ठीक है। तो लिखेंगे क्या, frontal bone frontal bone and sphenoid, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए ये सबसे ऊपर है तो हम इसको लिखेंगे सबसे ऊपर, ठीक है। उसके बाद देखिए राइट साइड में लेट, हमारा मीडियल साइड में कौन सा बोन्स है, उसके बाद इसके बाद जो हमारा मीडियल साइड में हो क्या है, lacrimal bone, ethmoid bone and maxillary bone, ठीक है। ये तीन हमारा राइट साइड में है तो उसको हम राइट साइड में लिखेंगे। इधर देखिए lacrimal bone, lacrimal, then ethmoid, ethmoid, then maxillary, ठीक है। ये तीन बोन हो गए हमारा मीडियल साइड में, ओके। तो फ्रेंड्स उसके बाद देखिए अब ये हो गया फ्रंटल बोन हो गया, स्पेनोइड हो गया, लेक्रिमल हो गया, इथमोइड हो गया एंड मैक्सिलरी हो गया, ठीक है। उसके बाद उसके नीचे, नीचे में कौन सा बोन है, देखिए पैलेटाइन बोन नीचे है तो पैलेटाइन बोन को हम लिखेंगे नीचे। तो देखिए यहां पर लिखेंगे नीचे पैलेटाइन बोन, क्लियर। अब देखिए ये हो गया, ये सारे हो गए, बस किसके छोड़ के ना, जाइगोमेटिक, जो कि हमारा लेटरल साइड में लेफ्ट साइड में प्रेजेंट है। तो हमारा लेटरल साइड में किसको लिखेंगे ना, जाइगोमेटिक बोन, तो यहां पर लिखेंगे जाइगोमेटिक। ओके फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको लिखना है, ठीक है, राइट लेफ्ट ऊपर नीचे करके। तो फ्रेंड्स अब देखिए इस तरीके से हमारा सारा बोन्स अरेंज्ड होके रहते हैं हमारा orbit में, आई में, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब देखिए हम बात करते हैं जो कौन सा बोन्स मिलके कौन सा वाल बनाता है। तो फ्रेंड्स हम पहले बात करेंगे ऊपर वाला का, ठीक है। तो फ्रेंड्स हमारा सबसे ऊपर कौन सा है, सबसे ऊपर मीन्स छत, ठीक है। ऊपर कौन होता है ना, छत होता है। तो छत को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, रूफ, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये फ्रंटल एंड स्पेनोइड बोन मिलके बनाते हैं रूफ, क्लियर। तो फ्रेंड्स आपको इस तरीके से याद रखना है। तो फ्रेंड्स ऊपर कौन है, ऊपर मीन्स छत, छत को इंग्लिश में हम क्या कहते हैं, रूफ। तो फ्रेंड्स स्पेनोइड एंड हमारा फ्रंटल मिलके बनाता है रूफ, ओके। तो फ्रेंड्स देखिए मैं आपको रेड में इधर दिखा रहा हूं, फ्रंटल एंड स्पेनोइड मिलके बन गए रूफ, क्लियर। तो फ्रेंड्स ये तो हो गया हमारा ऊपर का। अब बात करेंगे नीचे साइड का। तो फ्रेंड्स नीचे को हम कहते हैं फर्श, एंड फर्श को इंग्लिश में क्या कहते हैं, फ्लोर। तो फ्रेंड्स हमारा जो नीचे का वॉल होगा वो क्या होगा, फ्लोर। तो फ्रेंड्स ये जो फ्लोर है ये किस किस बोन्स को लेकर बनाते हैं ना, जाइगोमेटिक, पैलेटाइन एंड मैक्सिलरी, ये तीन बोन्स को लेकर बनता है हमारा फ्लोर, ठीक है। क्या क्या हो गया, जाइगोमेटिक, पैलेटाइन एंड मैक्सिलरी, ये तीन बोन्स, ओके। इसको क्या बनता है ना हमारा फ्लोर, क्लियर। तो फ्रेंड्स इसको किस तरीके से याद रखना है ना, हमारा नीचे को कहते हैं हम फर्श, फर्श मींस फ्लोर। तो फ्रेंड्स हमारा जो फ्लोर है वो पैलेटाइन, जाइगोमेटिक एंड मैक्सिलरी से बनता है। तो फ्रेंड्स अभी देखिए ये जो स्पेनोइड बोन है, ठीक है, स्पेनोइड बोन हमारा लेटरल साइड एंड हमारा मीडियल साइड में भी प्रेजेंट होता है। तो फ्रेंड्स अभी तो ऊपर का वाल हो गया, नीचे का वाल हो गया। अब बात करेंगे हमारा मीडियल साइड का। तो फ्रेंड्स देखिए मीडियल साइड में हमारा lacrimal, ethmoid and maxillary bones है, उसके साथ जो हमारा मीडियल वाल बनता है, medial side means medial wall बनेगा। तो फ्रेंड्स जो हमारा मीडियल वाल है वो हमारा लैक्रिमल, इथमोइड एंड मैक्सिलरी उसके साथ स्पेनोइड बोन से भी लेकर बनता है, ठीक है। ये चार बोन्स लेकर हमारा बनता है मीडियल वाल, क्लियर। ये हो गया हमारा मीडियल वाल।
ओके, तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर लैक्रिमल, इथमोइड, मैक्सिलरी एंड स्फेनॉइड मिलकर बन गया हमारा मीडियल वाल। अब क्या बचा हमारा लेटरल वाल। तो फ्रेंड्स जैसे कि मैंने आपको बताया था हमारा जो स्फेनॉइड है वो लेटरल साइड में होता है। तो फ्रेंड्स जो हमारा लेटरल साइड होगा, ठीक है, लेटरल वाल होगा वो क्या, स्फेनॉइड एंड जाइगोमेटिक, ठीक है, ये दोनों बोन्स को लेके बनेगा। ये हो गया स्फेनॉइड एंड जाइगोमेटिक, ये हो गया हमारा लेटरल वाल, ये हो गया हमारा लेटरल वाल। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमारा चार वाल्स होते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स मैं आपको और एक बार बता देता हूं। देखिए जो हमारा orbit है वो सेवन बोन से लेके बनता है। वो सेवन बोन्स क्या है, frontal bone, zygomatic bone, palatine bone, sphenoid bone, lacrimal bone, ethmoid bone and maxillary bone, ठीक है, ये सेवन बोन से लेके हमारा केविटी जो है ऑर्बिटल केविटी बनता है। तो फ्रेंड्स इसको किस तरीके से अरेंज करके लिखना है ना, हमारा ऊपर के साइड में कौन सा बोन है, ऊपर है हमारा फ्रंटल एंड स्फेनॉइड बोन्स, तो हमको ऊपर लिखना है frontal and sphenoid bones, clear. अब नेक्स्ट मीडियल साइड, ठीक है फ्रेंड्स, मीडियल साइड में हमारा कौन सा बोन्स है, लैक्रिमल, इथमोइड एंड मैक्सिलरी। तो फ्रेंड्स उधर हमारा राइट साइड में मिडल साइड में लिखना है lacrimal, ethmoid and maxillary bones. उसके बाद हमको लिखना है नीचे का साइड में। तो फ्रेंड्स ये तो हो गया, अब नीचे कौन बचा, पलाटाइन बोन, तो हमको लिखना है नीचे पलाटाइन बोन। उसके बाद हमको लिखना है लेटरल साइड में, ठीक है। तो फ्रेंड्स लेटरल साइड में कौन बचा, जो कि है जाइगोमेटिक बोन। तो फ्रेंड्स हमको लेटरल साइड में लिखना है जाइगोमेटिक बोन, क्लियर। तो फ्रेंड्स इस तरीके से उसको अरेंज करके लिखना है। उसके बाद इसका वाल्स का नाम देना है। तो फ्रेंड्स पहले हम ऊपर का क्या वाल होगा, ऊपर मीन्स छत, छत को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, रूफ। तो फ्रेंड्स जो हमारा ऊपर का वाल होगा होगा रूफ। तो फ्रेंड्स रूफ किस किस को लेकर बनाता है ना, फ्रंटल एंड स्फेनॉइड बोन से मिलकर हमारा बनता है रूफ। तो फ्रेंड्स क्या हो गया, रूफ, रूफ हो गया फ्रंटल एंड स्फेनॉइड से, फ्रंटल एंड स्फेनॉइड। ओके, अब नेक्स्ट हमारा नीचे का साइड, तो ऊपर का हो गया, अब बात करेंगे नीचे का। तो नीचे को हम क्या कहते हैं, फर्श। फर्श को इंग्लिश में क्या कहते हैं, फ्लोर। तो फ्रेंड्स फ्लोर किस किस बोन्स को लेकर बनाएगा ना, पलाटाइन, जाइगोमेटिक एंड मैक्सिलरी। तो फ्रेंड्स देखिए जो हमारा है फ्लोर किस किस को लेकर बनाएगा, Zygomatic, palatine and maxillary, clear. तो फ्रेंड्स ये हो गया हमारा नीचे का। अब बात करेंगे मीडियल साइड का। तो फ्रेंड्स यहां पर देखिए जो स्फेनॉइड बोन है ये हमारा ऊपर भी होता है, लेटरल साइड में होता है एंड मीडियल साइड में प्रेजेंट होता है। तो फ्रेंड्स इधर तो हमारा लेक्रिमल, इथमोइड एंड मैक्सिलरी भी है, उसके साथ हमारा आएगा स्फेनॉइड बोन। तो friends medial side means medial wall. तो फ्रेंड्स मीडियल वाल जो है वो बनाएगा lacrimal, ethmoid and maxillary and sphenoid bones को लेकर। तो फ्रेंड्स इधर लिख लेते हैं। तो फ्रेंड्स जो मीडियल वाल है, मीडियल वाल जो है वो किसको लेकर बनाएगा, लैक्रिमल, ठीक है, इथमोइड मैक्सिलरी एंड स्पेनोइड, ठीक है, हो गया। अब क्या बचा ना हमारा लेटरल साइड का, तो lateral side means lateral wall. तो फ्रेंड्स लेटरल वाल जो है वो किस किस बोन्स को लेकर बनाया गया ना, जाइगोमेटिक एंड स्पेनोइड बोन्स, ठीक है। तो हमारा क्या बचा ना लेटरल वाल, इधर देखिए लेटरल वाल, ये किसको हो गया, zygomatic and sphenoid, okay. So friends बस इतना ही था हमारा orbit के बारे में। हमारा orbit में कितने सारे बोन्स होता है, उसका अरेंजमेंट्स किस तरीके से होता है, कौन सा बोन्स मिलके कौन सा वॉल्स बनाता है, मैं आपको सिंपल तरीके से, आसान तरीके से एक ट्रिक के थ्रू समझा दिया। सो फ्रेंड्स अगर आप इसके बारे में और भी डिटेल्स में जानना चाहते हैं कि कौन सा बोन्स कौन सा वॉल्स कहां पर एग्जैक्टली प्रेजेंट होता है, हमारा orbit में और क्या क्या होता है, orbit के एनाटॉमी के बारे में और भी डिटेल्स में जानना चाहते हैं, तो anatomy of orbit part two करके मैं और एक वीडियो बना चुका हूं। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो आपको आई आइकन पर उसका लिंक मिल जाएगा, आप चाहें तो देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि जितना सारा चीज आज मैं आपको बताया आपको समझ में आया होगा एंड आप इस सेशन को एंजॉय किए होंगे। अगर हाँ है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, कुछ डाउट्स है तो कमेंट्स कीजिए। एंड हाँ, अगर आप इस तरीके से और भी वीडियोस देखना चाहते हैं anatomy, physiology, pharmacology, IDGS, optometrist, ophthalmologist, eye exams के बारे में, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर रख देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके एंड आप हमारे साथ हमेशा जुड़े रहें। तो चलिए दोस्तों, तब तक के लिए bye bye, take care, see you in the next video, thank you so much.